नमस्कार दोस्तों इन्फो सिक्षा चैनल में एक बार दुबारा हम पस्तिति हुए हैं दोस्तों यदि आप अभी भी हमारे चैनल को सब्स्राइब नहीं किये हैं तो आप हमारे चैनल को सब्स्राइब करके बेल के आइकान पर क्लिक कर दीजिए जिससे जो भी वीडियो हम अप्लोड करें उसकी जानकारी आपको दूरं मिल जाए दोस्तों आज हम बात के रहेंगे वर्ड है थार्गनाजेशन जिसका मुख्याला जेनेवा स्विजियर लैंड में स्थित है ये एक रिपोर्ट जारी किया है भी रिसेंट में रिपोर्ट आई है और रिपोर्ट एयर क्वाल्टी इंडेक्स को लेकर के है कि पूरे विश्व में जो 20 सबसे प्रदूसिस सहर है उन सहरों में 14 सहर इंडिया के है ये बहुत ही हयावा इस तिक को सो करता है कि हमारे यहाँ एयर क्वाल्टी इंडेक्स पूरे दुनिया में कैसा है भारत दुनिया का सबसे प्रदूसित देश बन चुका है इसका मतलब यहाँ की एयर क्वाल्टी इंडेक्स रहने के लायक नहीं है जहां पे हर साल 20 लाग से ज्यादा मौतें सिर्फ एयर पालूसन प्रादूसित हवा की वज़े से होती है दुनिया में प्रादूसित हवा से होने वाली हर चार मौतों में एक मौत इंडिया से होती है अगर हम प्रदूसित सारों की लिष्ट देखें तो दिल्ली पहले अस्थान पर है अभी दसारे का मौसम बीता है लोग पटाखे खुब जलाए है अभी इसके बाद दिवाली का मौसम आ रहा है तो दिवाली में भी जोयर पटाके खुब जलेंगे और एयर क्वाल्टी इंडेक्स इसके बाद बदतर हो जाएगा तो सबसे नमबर एक अस्थान पर दिल्ली है जो कि सबसे प्रदूसित पूरे पिस्व में सबसे प्रदूसित सार में इसकी गिंती हो रही है दूसरे नमबर पर इंग कालपूर है तीसरे पर गुरुग्राण चोथे पर गया पांचवे पर लखनव और छटवे पर फरीराबाद तीस तरीके से अगर हम देखें तो पूरी दुनिया के 93% 15 वर्ष से कम उम्र के बच्चे कहीं न कहीं एयर क्वाल्टी सांस लेने में उनको जो है दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है जिन सहरों की करब हम आज की दुनिया में भाग रहे हैं सायरों सहर अप्रहने योग्य नहीं रह गए आप कहीं तकहीं अंजाने में ही एक साइलेंट किलर दूसी थवाएं अपने अंदर ले रहे हैं जो की आपके स्वास्त पर बहुत ही भूरा आसा डाल रही है तो दाने वाट दूसको